Three, two, one.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel पे। आज हम बात करेंगे एक मैथ के ट्रिग्नोमेट्रिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो कि आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। इस क्वेश्चन में बोला है कि cos pi by nine into cos two pi by nine into cos three pi by nine into cos four pi by nine की वैल्यू वन बाई टू के पावर फोर, यानी इसकी जो वैल्यू होगी वन बाई सिक्सटीन होगी, ठीक है। यही पर आपको प्रूव करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में यही दिया है कि इसको आप प्रूव करके दिखाइए। हम इसे करेंगे दो तरीक़ों से और जानेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय इसके पीछे क्या है कंसेप्ट, जिससे हमारा कंसेप्ट और बेटर हो और हम क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो दो तरीके से जानेंगे, यानी टू वे से हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो कि ये इंपॉर्टेंट है Class11th के एग्ज़ाम के लिए और अनदर competitive exams के लिए, जैसे कि आप ssc का एग्ज़ाम देते हो, सीजीएल का, ठीक है, कैट का, तो इन सब क्वेश्चनों में पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए, तो पहला क्वेश्चन है cos pi by nine into cos two pi by nine, हमें वन बाई टू के पावर फोर करना है, ठीक है। तो सबसे सिंपल सी बात, हम पहले इसको क्या बोलते हैं कि सपोज इट, एक बार हम इसको x मान लेते हैं, x इक्वल टू ये पूरी वैल्यू, ठीक है। सपोज ये x इक्वल टू ये पूरी वैल्यू है और y बार हम क्या करते हैं, y इक्वल टू हम मान लेते हैं, कॉस की जगह पर बस साइन लिख देते हैं, sine pi by nine into sine two pi by nine into sine three pi by nine, ठीक है। ऐसे करके यानी हर जगह हमने कॉस की जगह पे क्या लगा दिया, साइन लगा दिया, ठीक है। इतनी बात आप याद रखिए, हर कॉस की जगह हमने क्या कर दिया, साइन कर दिया, ठीक है। एक्स की वैल्यू हमने ये माना और वाई की वैल्यू हमने ये माना, ठीक है। अब हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, यानी एक्स इंटू वाई कर दिया। जैसे ये मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए क्या होगा, cos pi by nine into sine pi by nine, ठीक है। ये दो चीज़ आपस में मिल जाएंगी, फिर अगली बार ये दो चीज़ आपस में मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगला स्टेप क्या होगा, cos two pi by nine into sine two pi by nine, ठीक है, ये मिल गया। ऐसे देखोगे तो आप सभी स्टेप आपस में मिल जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ये मिल जाएगा तो अगला स्टेप क्या होगा आपका, तो देखिए अगला स्टेप आपका होगा यानी x, x into y equal to cos pi by nine into sine pi by nine, ठीक है, एक ये हो जाएगा, ठीक है। तो अब ध्यान से देखोगे कि हमने एक फार्मूला पढ़ा है sine two x equal to, sine two x equal to होता है two sine x into cos x, ठीक है। आपने पढ़ा होगा sine two x equal to two sine x into cos x, ठीक है। तो हम कुछ करेंगे नहीं, हम यहाँ पर टू डालेंगे और यहाँ पर टू बाहर कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे ही आप देखोगे ध्यान से तो इसमें चार टर्म है, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, ठीक है। तो ऐसे ही आप देखोगे तो फिर यहाँ पर भी वन बाई टू लगाओगे, अंदर एक two sine two pi by nine होगा और होगा यहाँ पे cos two pi by nine, ठीक है। ऐसे ही चार टर्म मिलेंगे, आप कर सकते हो चारों टर्म के लिए, ठीक है। तो फाइनली होगा क्या, तो आप देखोगे कि x X y equal to one by two, यहाँ से एक बार आएगा, फिर वन बाई टू यहाँ से, ऐसे करके चार बार वन बाई टू आएंगे, one by two into one by two into one by two, ठीक है। अंदर क्या क्या बचेगा तो आप देख सकते हो, अंदर बचेगा देखिए यहाँ पर two sine x into cos x है, इसका मतलब sine two x, sine two x बोले तो पाई बाई नाइन है तो टू पाई बाई नाइन हो जाएगा, ठीक है। फिर अगला स्टेप में यहाँ पर देखिए टू है तो फोर पाई हो जाएगा, यानी sine four pi by nine, ठीक है, क्योंकि आप चीज़ों को समझ रहे होगा मैं, ठीक है, sine four pi by nine हो जाएगा, ठीक है। अब इसी तरह अगले स्टेप में भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो sine four pi by nine, फिर इसके बाद क्या है तो आप देख सकते हो ये थ्री है तो थ्री का मतलब सिक्स पाई बाई नाइन, ठीक है, ऐसे sine six by six pi by nine, फिर अगली बार sine eight pi by nine, ठीक है। क्योंकि आप देख लो ये फोर पाई बाई दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्यों, क्योंकि ये सब फॉर्मेट बनेगा two sine x into cos x, यानी साइन टू एक्स का फार्मूला है, साइन टू एक्स तो हर जगह पर जहाँ पे एंगल एक्स है उसमें दो से मल्टीप्लाई किया गया, ठीक है, तो two pi by nine, four pi by nine, six pi by nine, sine eight pi by nine, ठीक है। यहाँ तक हमने चीज़ों को समझ लिया, ठीक है। अब चलते हैं अगले स्टेप में हम क्या करेंगे इसको, देखिए तो बना क्या था x into y one by two के पावर फोर, यहाँ पर बना था आपका sine two pi by nine, फिर sine four pi by nine, फिर sine six pi by nine, फिर sine eight pi by nine, ये चीज़ें आपकी बनी हुई थी, ठीक है। आपने इन चीज़ों को देखा था, ये बना हुआ था, ठीक है। तो अब देखो इसमें ध्यान से, हम एक और फार्मूला जानते हैं, वो फार्मूला क्या होता है, साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा, याद होगा आपको साइन थीटा, ठीक है। ये किस कोऑर्डिनेट में होता है तो आप ध्यान से देखोगे तो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा बोले तो अगर थीटा एक्यूट एंगल है, थीटा इज एक्यूट एंगल, ठीक है, तो इसमें वैल्यू आएगी, तो ये साइन थीटा इसमें क्या होता है, पॉजिटिव होता है, क्यों, क्योंकि परपेंडिकुलर ये रहा और हाइपोटेनस ये रहा, तो साइन थीटा की वैल्यू पॉजिटिव होती है। तो जब पॉजिटिव है तो देखो जब एट पाई बाई नाइन है ना तो हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, pi minus pi by nine लिख सकते हैं एट पाई बाई नाइन को, ठीक है। तो ये बन जाएगा साइन एक सौ अस्सी minus theta, that is a sine pi by nine हो जाएगा, it is converted to sine pi by nine, sine pi by nine हो जाएगा। जैसे ये साइन पाई बाई नाइन हो जाएगा तो हम इसको भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आप ध्यान से, इसको भी कन्वर्ट कर दोगे तो क्या हो जाएगा, sine three pi by nine, ठीक है। कन्वर्जन आपको आना चाहिए कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। देखिए सिक्स पाई बाई नाइन है तो हम बोलेंगे कि पाई में से अगर थ्री पाई बाई नाइन घटा दे, पाई में से, जैसे मैंने यहाँ पर बोला एट पाई बाई नाइन कैसे आएगा, एक सौ अस्सी में से पाई बाई नाइन घटाओ, नौ कम नौ, आठ पाई बाई नाइन। इसी तरह इसमें पाई में से पाई में से थ्री पाई बाई नाइन घटा दो, यानी पाई में से थ्री पाई बाई नाइन घटा दो तो नाइन बन जाए nine, six pi by nine, तो ये sine three pi by nine बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया sine pi by nine, sine two pi by nine, sine four pi by nine. तो इस प्रकार आप देखोगे ना ये जो चीज़ें हैं जैसे sine pi by nine, sine two pi by nine, sine three pi by nine, sine four pi by nine, ये सब मिला के एक तरह से आपका वाई है। क्यों वाई है? क्योंकि आप देख सकते हो पीछे हमने वाई किसको माना था, बस कॉस की जगह पर साइन लगा दिया था, कॉस की जगह पे साइन, कॉस की जगह पे साइन हमने लगा दिया था, ठीक है, दैट इज़ वाई। ये क्या हो गया आपका वाई। तो हम फाइनली बोल सकते हैं कि जो ये एक्स इंटू वाई है वन बाई टू के पावर फोर, और ये पूरी चीज़ किस में कन्वर्ट हो गई, वाई में, ठीक है। तो अगला स्टेप हम लोग क्या रहेगा, x into y equal to one by two के power four equal to sorry one by two four into y. तो वाई से वाई क्या हो गया कैंसिल, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई सिक्सटीन या वन के पावर टू बाई फोर, ठीक है। तो हमें यही निकालना था, एक्स हमने क्या माना था, तो एक्स हमने यही माना था, ठीक है। इसकी वैल्यू हमें ये प्रूव करके दिखानी थी, तो हमने दिखा दिया, ठीक है। तो बस इस स्टेप में हुआ क्या, हमने सबसे पहले इसको एक्स माना और अगली बार वाई माना, कॉस की जगह पर साइन लगाया, ठीक है। अब हमने क्या किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया। क्यों मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने का पर्पज़ ये था कि हम एक फार्मूला पढ़ चुके हैं, वो फार्मूला क्या है, साइन टू एक्स का फार्मूला है, जो बोलता है क्या है, two sine x into cos x, ठीक है। तो इसमें टू से मल्टीप्लाई किया, इधर बाहर वन बाई टू से, तो ऐसा करने पर सब में वन बाई टू बाहर निकलेगा और ये चार बार निकलेगा। क्यों चार बार निकलेगा, क्योंकि ये चार लोग हैं, ठीक है। तो इतनी चीज़ें बाहर निकल गई तो अंदर बचेगा देखो two sine x into cos x, तो साइन टू एक्स हो जाएगा टू पाई बाई नाइन। इसी तरह सब में दो से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो sine four pi by nine, sine six pi by nine, sine eight pi by nine, ठीक है। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई हैं, ठीक है। अब अगली बार हमने बोला कि चलो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा हमने पढ़ा है, क्या होता है, तो आपको मालूम भी है साइन थीटा होता है, क्योंकि साइन थीटा सेकंड कोऑर्डिनेट में पॉजिटिव होता है। क्यों पॉजिटिव होता है, क्योंकि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का हम कंसेप्ट लेकर ऐसे लॉजिकली समझ चुके हैं, ठीक है, परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेनस, ठीक है। तो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा साइन थीटा, ठीक है। तो ये हो गया sine two pi by nine, four pi by nine, तो सिक्स पाई बाई नाइन को हम थ्री पाई बाई नाइन बना सकते हैं, ठीक है। एट पाई बाई नाइन को हम पाई बाई नाइन बना सकते हैं, ठीक है। क्यों, क्योंकि हमें फार्मूला मालूम है, क्योंकि एट पाई बाई नाइन कब आएगा, जब एक सौ अस्सी में से पाई बाई नाइन घटाओगे तब आएगा, ठीक है। बातें क्लियर। तो इस प्रकार हमने इसको सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन तो यही है, लेकिन हमें इससे दूसरे तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। वो तरीका क्या होगा, थोड़ा अलग तरीका होगा, जो कि एक फार्मूला बेस्ड तरीका होगा, ठीक है। तो वो फार्मूला इसमें क्या लगेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन को, इसी क्वेश्चन को अलग तरीके से करने के लिए, तो आप देख लो, एक बार आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा कॉस ब्रैकेट में ए प्लस बी, ठीक है, याद होगा आपको, cos A into cos B minus sine A into sine B, ठीक है। ये फार्मूला आपने पढ़ा होगा। एक और फार्मूला होता है इसी का, कॉस ए माइनस बी, तो cos A into cos A into cos B plus sine A into sine B, पढ़ा होगा फार्मूला, ठीक है आपने। अगर मैं इन दोनों को आपस में जोड़ दूं, ठीक है, तो जैसे ही मैं जोड़ता हूँ cos A plus B plus cos A minus B, ठीक है, आपने ऐसे ही जोड़ा तो देखो ये प्लस है ये माइनस है, ये पूरा ख़त्म हो जाएगा तो बचेगा सिर्फ ये बचेगा, तो हो जाएगा two cos A into cos B, दिक्कत two cos A into cos B, दो बार cos A into cos B है, ठीक है। तो ये आपका इसी फार्मूले पर आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए हम कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, और चीज़ों को समझने का प्रयास करें, ठीक है। तो इसको थोड़ा हम अलग कलर से कर लेते हैं, ठीक है, और आइडेंटिफिकेशंस, ठीक है। तो फार्मूला याद रखिए कॉस ए प्लस बी यानी एक Trignometory आइडेंटिटी है, cos A into cos B plus sine A minus sine A into sine B, cos A minus B cos A into cos B plus sine A into sine B, उनको दोनों को जोड़ा तो ये कैंसिल हो गया, बचा क्या two cos A into cos B, ठीक है। आगे देखो हम कैसे करते हैं इसको, ठीक है। सबसे पहले जो मेरा क्वेश्चन है ये है cos pi by nine into cos two pi by nine into cos three pi by nine into cos four pi by nine equal to one के पावर टू बाई फोर, ठीक है, यही करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आप सबसे पहले हम करते क्या है, तो हम सबसे पहले इन दोनों को पकड़ लेते हैं, ठीक है। पकड़ने से क्या फ़ायदा है कि आप देख रहे हो पाई बाई नाइन है, टू पाई बाई नाइन, अगर मैं इसको जोड़ूंगा भी, ठीक है, तो ये आएगा आपका पाई बाई थ्री। आप जोड़ के चेक करिएगा इनको, ठीक है, पाई बाई थ्री आएगा, तो पाई बाई थ्री की वैल्यू हमें पता होती है, ठीक है। तो हम इसको एक साइड करते हैं और इन दोनों को बाहर करते हैं, ठीक है। तो cos three pi by nine, ठीक है, cos four pi by nine, अब ये अंदर जब जाएंगे तो देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन बाई टू एक रख देंगे, एक टू रख देंगे, और यहाँ पर रख देंगे cos pi by nine into cos two pi by nine. दिक्कत आपको किसी को, ठीक है, नहीं है। तो यहाँ पर देखो ध्यान से, ये वन बाई टू हम बाहर कर सकते हैं, तो ये पूरा एक फॉर्मेट बनेगा two cos pi by nine into cos two. अभी पीछे आपने पढ़ा था two cos A into cos B का फॉर्मेट बना, ठीक है। तो फाइनली जब हम इसको बाहर कर देंगे तो होगा क्या, तो आप लिखोगे one by two cos three pi by nine into cos four pi by nine, ठीक है, बचेगा के अंदर two cos pi by nine into cos two pi by nine. दिक्कत, अब इसका फॉर्मेट क्या होता है, अभी अपने में से फार्मूला पढ़ा है, तो कॉस ए प्लस बी होता है, कॉस ए प्लस बी बोले तो pi by nine plus two pi by nine cos pi by three, ठीक है। आप जोड़ सकते हो इन दोनों को, जोड़िएगा एक बार, ठीक है। अब अगली बार एक बार माइनस करिएगा, ठीक है, तो हो गया कॉस ए प्लस बी, ठीक है, ये हो गया कॉस ए माइनस बी। जैसे ही कॉस ए माइनस बी करोगे आप तो आएगा माइनस पाई बाई नाइन आएगा, आप चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। ए माइनस बी यानी पाई बाई नाइन में से आप टू पाई बाई नाइन घटाइएगा, माइनस पाई बाई नाइन आएगा, ठीक है। अब देखिए ये, ये जो थोड़ा ध्यान से देखोगे ना तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, कॉस पाई बाई थ्री और कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, ठीक है, चेक कर सकते हो। और सिक्सटी वन बाई टू बचेगा यहाँ पर कॉस फोर पाई बाई नाइन, ठीक है, दिक्कत। अब यहाँ पर देखो कॉस माइनस एक्स है, कॉस माइनस एक्स क्या होता है कॉस एक्स, ठीक है, तो cos pi by three cos x, ठीक है, दिक्कत हो तो कुछ बोलिए आप, ठीक है। तो ये हो गया cos pi by three cos pi by nine, ठीक है, cos pi by three cos pi by nine, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब इन, इन दोनों में देखो ये कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू बता सकते हो क्या होगा, तो आपको पता भी होगा। तो पहले तो हो गया वन बाई टू के power two into cos four pi by nine, यहाँ पर कॉस पाई बाई थ्री की वैल्यू वन बाई टू, ठीक है, लेकिन इसकी वैल्यू पता नहीं है तो इसको ऐसे ही रहने दो कॉस पाई बाई नाइन, ठीक है। अब देखो मैं सोच रहा हूँ ना कि इसमें इससे मल्टीप्लाई कर दूँ मैं, ठीक है, लेकिन मैं मल्टीप्लाई करने से पहले यहाँ सोच रहा हूँ इसमें से टू बाहर कर दूँ, ठीक है, वन बाई टू बाहर कर दूँ, तो मैं बाहर करता हूँ, वन बाई टू जैसे ही बाहर किया तो यहाँ पे एक टू लग जाएगा। आप तो सोच सकते हो क्यों लगेगा, कॉस पाई बाई नाइन, क्योंकि आपने वन बाई टू इससे भी निकाला होगा और यहाँ से भी वन बाई टू निकाला होगा, तभी तो कॉमन होकर बाहर ही आया है। इसका मतलब एक टू इसमें मल्टीप्लाई करोगे क्योंकि यहाँ पे वन है, तो ये वन बाई टू कब बनेगा, जब वन बाई टू से टू में मल्टीप्लाई करोगे तभी तो वन बनेगा, ठीक है। यानी यहाँ पे वन है, इसमें से वन बाई टू हटाओगे, इसमें से वन बाई टू हटाओगे तो यहाँ पे एक टू ऊपर आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे बच बाहर आपका cos four pi by nine ऐसे ही पड़ा रहेगा, ठीक है। अब अगले स्टेप में करना है क्या आपको, तो यहाँ पर हो जाएगा वन बाई टू के पावर थ्री, अब इसमें चला जाएगा cos four pi by nine और यहाँ पर आ जाएगा cos pi by nine, two तो रहेगा ही क्योंकि टू तो था ही, फिर cos four pi by nine. दिक्कत कुछ आपको, ठीक है, यानी समस्या समस्या कुछ नहीं होगा आपको, ठीक है। ये हो गया cos four pi by nine, ठीक है। तो अब देखो बस सीधे फार्मूला बेस है, तो वन बाई टू के power three cos four pi by nine ऐसे रहने दीजिए, cos four pi by nine, ठीक है। ये देखिए ये two cos A into cos B है, ठीक है। तो इसमें भी क्या हो जाएगा, cos A plus B, cos A plus B बोले तो फाइव पाई बाई नाइन, ठीक है, फिर plus cos A minus B, यानी कॉस ए माइनस बी करे पाई बाई नाइन में से आप फोर पाई बाई नाइन घटाइएगा तो minus three pi by nine, cos minus x क्या होता है, कॉस एक्स, तो that is a cos three pi by nine होगा, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अब एक चीज़ देखो, यहाँ पे cos four pi by nine है, ये कॉस पाई बाई नाइन है, मैं इसको कन्वर्ट कर सकता हूँ किसमें, याद होगा आपको एक फार्मूला में अपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। ये फार्मूला क्या होता है तो मैं बता दे रहा हूँ आपको, कॉस एक सौ अस्सी minus theta is equal to minus cos theta, ठीक है, क्योंकि ये थीटा अगर एक्यूट है, एक्यूट मतलब 90 से छोटा जीरो से बड़ा, तो ये सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा। जब सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा तो अगर मैं बात करूँ कॉस थीटा की, ठीक है, तो अगर सपोज यहाँ पर थीटा है तो कॉस थीटा मतलब बेस अपन हाइपोटेनस, तो बेस तो निगेटिव होता है इधर क्योंकि एक्स निगेटिव हाइपोटेनस पॉजिटिव, इसीलिए निगेटिव होता है, ठीक है। सिंपल भाषा में हम समझने के लिए ऐसा लर्निंग करते हैं, ठीक है। तो हो क्या जाएगा, तो आप देखो ध्यान से, अगर मैं बोलूँ कि इसको मैं कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो कॉस, इसे क्या लिखूँगा, तो cos one eighty minus five pi by nine, और ये क्या हो जाएगा finally minus cos five by pi by nine, minus cos five pi by nine, यानी पूरा कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, minus cos five pi by nine में, माइनस प्लस कैंसिल हो जाएंगे तो बचेगा क्या, सिर्फ cos three pi by nine बचेगा, और थ्री से ही कैंसिल तो pi by three, pi by three की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, ठीक है। तो आपका लर्निंग क्या बचेगा, वन बाई टू के पावर थ्री, यहाँ पे तो जीरो हो ही गया, और ये वन बाई टू, फाइनली आप सॉल्व कर लोगे वन बाई सिक्सटीन, टू के पावर फोर, ठीक है, टू के पावर फोर यानी वन बाई टू के पावर फोर, ठीक है, दिक्कत नहीं, ठीक है। तो इसमें बस आपको तरीके जानने थे कि हम कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए स्टेप क्या था इसमें, स्टेप यही था कि आपको सबसे पहले इसमें ग्रुपिंग करनी पड़ी, तो कैसे ग्रुपिंग करेंगे भी आना चाहिए, ठीक है। तो आपने देखा है कि इनको मैं जोड़ूंगा तो ये three pi by nine pi by three दे देगा, तो ऐसा लगा कि ये हो सकता है, ठीक है। तो इसकी मैंने ग्रुपिंग कर दी इधर ले जाके कोने में, ठीक है। अब अगर आप सोचते कि इनमें से कोई ग्रुपिंग कर लूँ मैं तो करते, लेकिन थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती, ठीक है, इसलिए बेटर रहा कि हमने उसको कर दिया, ठीक है, ठीक है। तो एक ये तरीका हमने ही बताया कि कैसे करेंगे, ठीक है। और इसमें जो फार्मूले थे वही था, सबसे पहले मैंने फार्मूला आपको बताया ये रहा, और एक फार्मूला कॉस कॉस एक सौ अस्सी माइनस थीटा वाला रहा जो कि माइनस कॉस थीटा वाला रहा, ठीक है। और इसके पीछे वाले में जो फार्मूला था आपका साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा था और साइन टू एक्स का कंसेप्ट था, ठीक है। इसमें साइन टू एक्स का भी कंसेप्ट लगा था और साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा वाला भी कंसेप्ट लगा था, ठीक है। तो ये दो तरीके थे जिससे आप क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो और अपने कंसेप्ट को बूस्टअप कर सकते हो, ठीक है। तो एक बेटर क्वेश्चन था जिसको जानना आपको ज़रूरी था, ठीक है, इसके पीछे कंसेप्ट को, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में नए कंसेप्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरा ये काम पसंद आता है तो एक बार सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद, जय हिंद।